निगम प्रशाचन और उपमहापौर आमने सामने आ गए हैं नगर निगम के डिप्टी मेयर ने मुख्यमंत्री को पत्र लिख कर इस पूरे मामले से अवगत कराया है आपको बता दे कि पिछले दिनों लॉज हॉस्टल और बैंक्विट हॉल के लाइसंस नहीं होने पर उन्हें सील करने के साथ ही तोड़ने की नोटिस निगम प्रशाचन की ओर से जारी की गई थी इस पर आपत्ती जताते हुए उप महापौर संजीव विजवरगीय ने एक प्रेस कॉन्फरेंस का आयोजन किया इस प्रेस कॉन्फरेंस के माध्यम से उन्होंने बताया कि हर दिन अख़वार के माध्यम से राची की जनता को उजारने का संदेश मिल रहा है जिससे राची की जनता बेवस महसूस कर रही है पिछले दिनों लॉज हॉस्टल और बैंक्विट हॉल के विशे में यह बात सामने आई है वही पहले से ही अधिकांश लॉज हॉस्टल और बैंक्विट हॉल के संचालक रिजिस्ट्रेशन कराने के लिए परिशान है लेकिन राची नगर निगम में आने से पता चलता है कि नियमावली में जो उलेख है उसके तहट उनका रेजिस्ट्रेशन संभव नहीं है जो वर्तमान में नियम है उसके हिसाब से वह एपलाई नहीं कर सकते हैं इस प्रेश कॉन्फरेंस के माध्यन से उन्होंने बताया कि लगतार तीन से चार वर्षों से बोट की बैठक में नियमावली संसोधन का प्रस्ता उफ पारित हो रहा है लेकिन सरकार इस और ध्यान नहीं दे रही है इस मामले को लेकर उन्होंने मुख्यमंत्री को पत्र लिखा और इस पूरे मामले से अववत कराया है जिससे की वर्तमान नियामावली में शंशोधन हो और राची में वर्षों से रह रहे हैं लोगों को राहत मिल सके देखें लगतार पिछले कई मेहनों से अगर आप देखेंगे तो रोज जनता के लिए कुछ ना कुछ नए नियाम प्रकासी तात्रों के भी माधियम से हो रहे हैं और कहीं न कहीं जनता ढरी भी मताने क्या हो गया है लोग असमंजस की स्थिति में कि अब उनका क्या होगा आज एक बार में सुबर पढ़ने को मिला चालिस घर सील होंगे या उनको तोड़ दिया जाएगा कल सरवर नगर में भी कुछ घर को तोड़ा गया उसके पहले तो इस तरह के बहुत सारे आदेश ऐसे आ रहे हैं जिससे जनता के अंदर भैस हमाया होगा राजिस सरकार के पास जाने के पीछे किवल यही तर्क है कि राची नगर लिगम बोर्ड लगतार पिछले पास साथ वर्सों से इस बात के लिए लगा हुआ है कि जनता के इन समस् तो आप कर देने रहे हैं कुछ ना कुछ कानुनी जतिलता की बात कर रहे हैं तो आखिर हम करें क्या तो ये सब चीजों के लिए हमें नियामवली में संसोधन की आव सकता पड़ेगी और मैंने मुखमंत्री जी से यही आगरा किया है कि निकाहिस तरह पर इस तरह की एक विचार मिमर्स मैटक कीजिए और जो समस्या आ रही है जिससे लोगों का हल निकल सके ये सब कामों का वो क की सेवा में लगा हुआ हुस्पिटल है और एक तरह से देखा जाए तो आवसक्ता के अंदर लगा पाता है उस भवन को भी सील करने और तोड़ने की बात है तो कहीं न कहीं ये एक अलग तरह का प्रचार जा रहा है राची सहर में मेरा इस पश्ट रूप से कहना है 2011 से मैं लगा तार इस बात को उठा रहा हूँ कि राची अनप्लैंड सिटी है अचानक बढ़ा हुआ सहर है कैपिटल बढ़ने के बाद जनसंख्या में भेंकर बिद्धी हुई इंफ्राइस्ट्रक्चर का भी इर्रेगुलर विकास हुआ अब हम अगर तोड़ने का काम करेंगे तो मुझे लगता है कि यह जात्ती राची की जनता के साथ होगी क्योंकि अधिकारी उस समय भी थे आज भी है अगर नहीं बनने देना चाहिए था तो उस समय भी अधिकारियों को इस चीज़ पर रोक लगाना चाहिए था अब उस सम नगर निगम बोड में हम लोगों ने प्रस्तावला के सरकार से कहा है कि सरल किया जाए रेगुलराइजेशन के काम को अगर आप सरल करेंगे तो लाखों घर अवैद वैद हो जाएंगे क्योंकि बहुत सारे ऐसे भवन हैं जिससे बहुत जादा अंतर ना तो ट्रैफिक पर पढ़ रहा है ना कोई सुरच्छा पर पढ़ रहा है लेकिन उन भावनों का भी नक्सा हम नगर दिगम के नियमों के कारण नहीं कर पा रहे हैं अब आज आप बहवारीक चीज़ देखेंगे आज के दिन बिल्डिंग बाइलोज जो बोलता है बिल्डिंग बाइलोज इस में अवैद को वैद आपको कहीं ना कहीं लोच लाना होगा कानून में बदलाव करने होंगा कानून ऐसा बने जिससे की अधिसंग के जनता मैं नहीं करता हूं कि सब को फाइदा मिल जाएगा लेकिन अगर हम ऐसे लोच ला पाते हैं तो कहीं ना कहीं हम एक प्रियास कर पा वह वैद हो सके आप ट्रेड लाइसेंस उसके बारे बता बैंकवेट हॉल ऊस्टल की बात में बताना चालों आज के दिन राची सहर में पाँच हजार होस्टल चल रहे हैं अब उन होस्टल में जारखंड के कई सहरों के बच्चे बच्चियां या फिर अन्य जो सर्विस करते अर्व सिंद्स होस्टल रहते हैं हमारे यहां से अगर वह लाइसेंस लेने आएंगे तो हम एक परसेंट लोगों कोई और अगर एक साल के लिए बन सकता है अब बाद में नहीं बनाएंगे तो फिर तो मतलब नहीं हुआ कि एक बार आप उसको सही करार दिया बाद में गलत करार दिये तो कही न कही उस कानून बनाने दे समय ये विसंगतिया हुई है उनको अगर ठीक करेंगे तब ही हम कुछे सही धन से होस्टल्स का भी रजिस्टेशन करा पाएंगे सहर की अब आदी बड़ी सहर 20 लाग के जंता का सहर बन गया है सबसे बड़ा कारण है कि हम जो पेपर्स मांगते हैं वह पेपर्स की कमी है उनके पास नगर निगम के पास परिषानी यह है कि एक साफ़फेर बना हुआ है जिसमें चीजें अंकित है, जो पेपर देगा, उसका पास होगा है नहीं तो रिजेक्ट हो जाएगा अब इस रिजेक्ट को हम कैसे दूर करें, रिजेक्षन को दूर करना मकसद है नियमवली में संसोदन लाईगे तो अपने आप रिजेक्शन बंद हो जाएगा मुझे लगता है कि सरकार को इन सब भी से ओपर ध्यान देना चाहिए रेवेन्यू भी निगम का बढ़ेगा जनता की परेसानी भी दूर होगी सरकार की वावाही भी होगी इसलिए कि सरकार भी जनता द्वारा बनाई जाती है जनता को सुविदा देना सहर में मुख के कान नगर निगम का है तो राजे सरकार का भी है राजे सरकार को नगर निगम की सरकार के साथ समन्वे इस्तापित करके विचार भी मर्ष करके जो जो भी संगतियां है उनको दूर करके जनता के लिए हल निकालना है